तो सपा लोकदल का गठबंधन वोटों को काटने वाला गठबंधन। उनका व्यवहार भी जनता के साथ अच्छा नहीं रहा। एक भी तो सिंगल काम बता दें कि उन्होंने कोई विशेष काम मथुरा के लिए कराया हो। बिल्कुल डंके की चोट पे कह सकता हूँ कि मेरे द्वारा काम कराए गए।
हुआ है।
सारे मुंगेरी लाल के सपने हैं और जुमलेबाजी है, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता झूठ बोलते हैं। जैसे मैं चार बार जीता, वैसे ही मैं पांचवी बार भी भारी बहुमत से जीतूँगा। मंदिर, मस्जिद, मुस्लिम, हिंदू की बातें करने के अलावा इनके पास कुछ काम नहीं है।
2022 के विधानसभा चुनावों की गतिविधियाँ तेज हो गई हैं। प्रत्याशियों ने अपनी दावेदारी शुरू कर दी है। मथुरा से कांग्रेस की सीट पर भी कई दावेदार सामने आ रहे हैं, लेकिन मथुरा के पूर्व विधायक प्रदीप माथुर खुद को कांग्रेस का प्रबल प्रत्याशी बता रहे हैं। मथुरा vrindavan विधानसभा सीट से वह चार बार विधायक का चुनाव जीत चुके हैं। 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर पूर्व विधायक प्रदीप माथुर ने क्या कुछ कहा, वह भी सुनिए। इस दौरान उन्होंने भाजपा सरकार में कराए गए विकास कार्यों पर अपनी प्रतिक्रिया दी।
उत्तर प्रदेश 2022 के विधानसभा चुनावों की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं, यानी कि हम कह सकते हैं कि राजनीतिक दलों ने अपनी गतिविधियाँ तेज कर दी हैं, क्योंकि चुनाव में ज़्यादा वक्त नहीं है, तो ऐसे में प्रत्याशी भी अपनी समीकरण बनाने में लगे हुए हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मथुरा के चार बार विधायक रहे प्रदीप माथुर साहब। आह, ज़्यादा समय नहीं है चुनावों में, इस बार क्या लग क्या कुछ लग रहा है आपको और क्या रणनीति आपकी रहेगी, क्योंकि कांग्रेस में मथुरा से और भी दावेदार हैं।
नमस्कार। देखिए, मैं चार टर्म एमएलए रहा हूँ, बीस साल का समय बहुत लंबा होता है और मैं कांग्रेस विधानमंडल दल का नेता भी रहा हूँ। तो जहाँ तक मुझे उम्मीद है, मेरा टिकट लगभग फाइनल है और इस तरह का इंडिकेशन मुझे मिला हुआ है कि आपको ही चुनाव लड़ना है। तो उसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हम अपने कार्यकर्ताओं के साथ, अपने अध्यक्षों के साथ, अपने फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्षों के साथ, पूरी टीम के साथ, पूरी शिद्दत के साथ जनता के बीच में घूम रहे हैं और लगातार जनसंपर्क हमारा चालू है। पर चूँकि मैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन वाला एक जनसेवक रहा हूँ और हूँ और हर वक्त मेरी उपलब्धता है, तो मुझे कुछ ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि प्रत्येक गांव, प्रत्येक वार्ड, मथुरा, vrindavan, देहात के लोगों के संपर्क में मैं पिछले पाँच सालों से लगातार ही रहा। तो इसलिए बड़ी कृपा है bankebihari जी की, यमुना जी की, द्वारकाधीश जी की, गिरिराज जी की, कि लोगों का असीम प्यार मुझे मिलता रहा। और विरोध तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में हमेशा होता है, तो कुछ लोग विरोध भी करते हैं और आप उन्हें रोक नहीं सकते। ये जनतंत्र का मेन।
बताया जा रहा है कि कई कई और लोग भी कांग्रेस से मथुरा से दावेदार हैं, तो आप कह रहे हैं कि लगभग आपकी टिकट फाइनल है।
देखिए, ये किसी को रोका नहीं जा सकता, एप्लीकेंट तमाम हो सकते हैं और मा, टिकट मांगने वाले कई अभ्यर्थी हो सकते हैं और उनका ये फंडामेंटल राइट है, अधिकार है। अब ये प्राथमिकता उस फोरम की है जो कि टिकट को डिसाइड करता है और जिन्होंने अप्लाई किया है उनका दावा अपने हिसाब से, उनके हिसाब से बनता है। पर जहाँ तक मेरा कहना है कि मैं ही चुनाव लड़ूँगा।
आप ही चुनाव लड़ेंगे, आरएलडी और सपा का गठबंधन हो गया है। आ, इस गठबंधन को आप कितना मजबूत मान रहे हैं? और क्योंकि भाजपा के यहाँ सिटिंग विधायक श्रीकांत शर्मा हैं, ऊर्जा मंत्री भी हैं, उनके कार्यकाल को आप कितना चुनौती मान रहे हैं उनको और इस गठबंधन को, आरएलडी और सपा को? क्योंकि आप कांग्रेस अगर सिंगल सिंबल पर लड़ेगी तो इस चुनाव को कितना चुनौती है आपके लिए?
देखिए, मथुरा में समाजवादी पार्टी का कोई विशेष वर्चस्व नहीं है और आरएलडी का के जाट मतदाता हैं, पर जाट मतदाताओं को मैं भी काफ़ी शेयर करता हूँ। भारतीय जनता पार्टी में भी जाते हैं और आरएलडी में भी जाते हैं। हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लगभग पच्चीस हज़ार जाट मतदाता हैं और यदि आप उनका डिवीज़न करें, मैं कहता हूँ सिक्सटी परसेंट वोट वो कास्ट करेंगे, तो सिक्सटी परसेंट के फोर्टी परसेंट वोट तो मैं ही ले लेता हूँ। तो सपा लोकदल का गठबंधन मथुरा में एक इस तरह से सिद्ध होगा जिससे जैसे कि आ, आ, वोटों को काटने वाला गठबंधन। यदि मैं चुनाव लड़ता हूँ तो वो एक तरह का नुकसान करेंगे, फ़ायदा नहीं हो पाएगा उससे।
नहीं तो इस गठबंधन के अगर कितना परसेंट कांग्रेस को मिल सकता है?
देखिए, इस गठबंधन का मैंने आपसे कहा ना कि कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। जाट मतदाता, मुस्लिम मतदाता का मेजोरिटी मैं शेयर करता हूँ, जाट मतदाताओं का भी फोर्टी परसेंट मैं शेयर करता हूँ, तो कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है।
आपकी चुनौती किससे है? भाजपा भाजपा
मेरी लड़ाई सीधे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी है, पर सौभाग्य कहिए दुर्भाग्य कहिए, मंत्री जी ने पिछले पाँच सालों में जनता से कोई संवाद नहीं किया और उनकी उपलब्धता लगभग शून्य रही। उनके प्रतिनिधि बैठे रहते हैं जनता से मिलने के लिए और जैसा कि मुझे क्षेत्र में पता लगा, उनका व्यवहार भी जनता के साथ अच्छा नहीं रहा और जगह-जगह तमाम किस्से कहानियाँ उनकी जनता में सुनने को आती हैं, जो कि एक जनप्रतिनिधि के लिए अच्छी नहीं है। जनप्रतिनिधि जनता के लिए आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, व्यवहार कुशल होना चाहिए, क्योंकि जनता किसके पास जाए।
श्रीकांत शर्मा में ऐसी क्या कमी है कि व्यवहार कुशल नहीं है?
नहीं, मैं कमी क्यों, मैंने मैं कम
उन्होंने सत्ताधारी विधायक हैं, मंत्री हैं, उन्होंने काम कराए हैं,
बस वो सत्ताधारी मंत्री हैं और विधायक वो बाद में है, मंत्री पहले हैं। काम तो उन्होंने कुछ नहीं कराया और उन्होंने मथुरा vrindavan विकास
लगातार शिलान्यास कर रहे हैं, फीता काट रहे हैं, आप कह रहे हैं काम नहीं कराया।
वो वो शिलान्यास और फीता जो काट रहे हैं वो मथुरा नगर निगम के कामों का काट रहे हैं, जिसो कि जिसे कि मेयर साहब को काटना चाहिए, उसके वो शिलान्यास करते हैं जिसमें उनका कोई अधिकार क्षेत्र ही नहीं बनता। मथुरा vrindavan नगर निगम के कामों का शिलान्यास करते हैं। इसी तरह वो शिलान्यास करते हैं आपके मथुरा vrindavan विकास प्राधिकरण के कामों का।
एक भी तो सिंगल काम बता दें कि उन्होंने कोई विशेष काम मथुरा के लिए कराया हो, जैसे उसमें उपलब्धता माने, जैसे मैं कह सकता हूँ, गोकुल बैराज मैंने बनवाया, vrindavan का पुल मैंने बनवाया, यहाँ के चार चार फ्लाई, चार पाँच फ्लाईओवर्स मैंने बनवाए, फोर लेनिंग सड़कें मैंने बनवाई, 360 करोड़ की अंडरग्राउंडिंग ऑफ केबलिंग कराई, आपके तमाम गाँवों में टंकियाँ बनवाई, पेयजल की सप्लाई की व्यवस्था बनवाई। गोकुल बैराज का जो गंगा जल की बात ये करते हैं, गंगा जल की स्कीम मेरी लाई हुई थी। एक लंबी फहरिस्त है कामों की जिसका मैं बिल्कुल डंके की चोट पे कह सकता हूँ कि मेरे द्वारा काम कराए गए। मैं
आपके द्वारा काम कराया गया, लेकिन सवाल ये भी है कि पिछला चुनाव आप काफी भारी मतों से हारे थे, तो वो क्यों?
कोई बात नहीं, वो तो वो तो लहर चल रही थी, अच्छे अच्छे दरख्त उखड़ गए थे, वो लहर वगैरह नहीं है। और लहर ना होने की वजह से और आ, और व्यवहारिकता ना होने के प्रेजेंट सिटिंग एमएलए की, आप जाके गेज नाप के देखिए कि क्षेत्र में मंत्री के बारे में क्या कहते हैं लोग और किस तरह की बात कहते हैं। मैं नहीं बोलूँगा, ठीक नहीं लगता, परंतु मैं कोई और कॉन्फिडेंट भी नहीं हूँ, परंतु भारतीय जनता पार्टी के सिटिंग मंत्री से लोगों को बड़ी निराशा हाथ लगी और बड़े ही क्षुब्ध हुए लोग।
आप इस बात को कह रहे हैं, लेकिन उनका कहना है कि जितना काम मथुरा में उनके कार्यकाल में हुआ है वो किसी भी कार्यकाल में नहीं हुआ है।
सारे मुंगेरी लाल के सपने हैं और जुमलेबाजी है। जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता झूठ बोलते हैं, उसी तरह ये भी झूठ बोल रहे हैं। मैं फिर से कह रहा हूँ कि मंत्री जी बता दें कि कौन सा एक सॉलिड काम वो अपने बलबूते पर करा के लाए। नगर निगम के कामों को, मथुरा vrindavan विकास प्राधिकरण के कामों को, ब्रज तीर्थ विकास ट्रस्ट के कामों का श्रेय अपने अपने माथे ना लगाएं, वो अपने क्रेडिट में ना लें।
अगर इस बार आपको कांग्रेस से टिकट मिलती है और आप चुनाव लड़ते हैं, क्या है आपकी रणनीति और क्या आंकड़ा है जीत का आपके पास?
देखिए, मेरी तो कोई बिरादरी है नहीं, मुझे सभी सभी जाति, सारे सभी बंधुओं का, सभी वोटरों का असीम प्यार मिलता है। चूँकि मैं उनके जन बराबर संपर्क में रहता हूँ, उनका काम करता हूँ और एक जनसेवक के रूप में उनके लिए उपलब्ध रहता हूँ। जैसे मैं चार बार जीता, वैसे ही मैं पांचवीं बार भी भारी बहुमत से जीतूंगा।
पूरा आत्मविश्वास है, लेकिन पिछला चुनाव आप भारी बहुमत से हारे थे।
पूरा कॉन्फिडेंस। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चुनाव हारते जीतते रहते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। और अब के हम जीतेंगे, बिल्कुल जनता के असीम प्यार और आशीर्वाद से जीतेंगे।
कांग्रेस इस बार यूपी में किसी गठबंधन करने जा रही है या सिंगल अपने सिंबल पर ही चुनाव लड़ेगी? दूसरा एक चीज़ और है कि कांग्रेस की जिस तरीके से प्रियंका गांधी की एंट्री यूपी में हुई थी, चुनाव नज़दीक है, लेकिन वो धमाल नहीं दिख रहा है।
खूब धमाल दिख रहा है। आप देखिए आज मुरादाबाद की रैली कितनी ज़बरदस्त हुई। वही एक ऐसी नेता है जो उत्तर प्रदेश में पिछले दो साल से संघर्ष कर रही हैं, चाहे हाथरस का कांड हो, चाहे उन्नाव का कांड हो, कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है वो तुरंत पहुंच जाती हैं। आप बताइए, समाजवादी पार्टी बसपा के लोग पहुंचते हैं, भारतीय जनता पार्टी की सरकारों में तो सारे कांड ही हो रहे हैं और उसका जवाब देती हैं हमारी नेता प्रियंका गांधी। महिलाओं के बीच में बहुत पॉपुलर हैं और किसानों का कर्जे माफ़ करने की बात कर रहे हैं और आपके दस लाख रुपए तक का मुफ़्त इलाज करने की बात कर रहे हैं। मिनिमम सपोर्ट प्राइस धान का और उसका गेहूँ का ढाई हज़ार रुपये प्रति कुंटल देने की बात कर रहे हैं। इन्होंने तो भाजपा ने तो ऐसी महँगाई की मार मारी है कि दो सौ रुपये किलो तेल बिक रहा है खाने का, डीजल पेट्रोल सातवें आसमान पे पहुँचे हुए हैं, गैस का सिलेंडर एक हज़ार रुपये टच कर रहा है, पर मोदी जी इन मामलों पे मौन रहते हैं और इनके मंत्रियों के पास कुछ नहीं बचा सिवाय हिंदू मुस्लिम कार्ड खेलना और मंदिर मस्जिद की बात करना।
सवाल यह है कि दो हज़ार बाईस का चुनाव नज़दीक है, लेकिन ऐसे में यूपीए जो ममता बनर्जी उसका एक भाग हुआ करती थी, अब वो स्वयं विपक्ष की भूमिका में आने की कोशिश कर रही हैं, सबको यूनाइट कर रही हैं, तो ऐसे में कांग्रेस की स्थिति कहाँ रहेगी?
ममता जी स्टेट लीडर से नेशनल लीडर बनना चाहती हैं, राष्ट्रीय नेता बनना चाहती हैं, और राष्ट्रीय नेता एक दिन में नहीं बना जाता। राष्ट्रीय नेता बनने के लिए बहुत कुव्वत करनी पड़ती है और अपने आप को रिकॉग्नाइज, मान्यता प्राप्त पूरे देश भर से कराना पड़ता है। सिवाय ये कहने से कि हम यूपीए का पार्ट नहीं बनेंगे या और हम भारतीय जनता पार्टी की भाषा बोल रही हैं, वो ये कह रही हैं कि कांग्रेस मुक्त विपक्ष, वो संभव ही नहीं है, क्योंकि हमारी नेशनल पार्टी है और नेशनल पार्टी हमारी रूट्स हर ज़िले के, हर गांव के, हर गली में है कांग्रेस। कांग्रेस वो पार्टी है जिसने देश को आज़ाद कराया, जिसने कुर्बानियाँ दी जिनके नेताओं ने। ममता जी कांग्रेस का ही अभिन्न हिस्सा होती थी, तृणमूल कांग्रेस बना के वो अलग हुई, अब वो सपने देख रही हैं राष्ट्रीय नेता बनने की, नेशनल लीडर बनने की, इतना आसान नहीं है।
उत्तर प्रदेश में इस बार के चुनावों में कितना मजबूत हो सकती है कांग्रेस? आप क्या, कितना आपका आकलन है?
मैं ये कह सकता हूँ कि कांग्रेस, पहली बात तो ये कह सकता हूँ कांग्रेस सरकार बनाएगी। यदि कांग्रेस नहीं सरकार बनाती तो कांग्रेस के विधायकों के बगैर सरकार नहीं बनेगी। और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी सौ सीटों के अंदर सिमट के रह जाएगी।
पूरा विश्वास है?
पूरा विश्वास।
कांग्रेस कितनी लाएगी?
कांग्रेस, मैंने आपसे कहा ना, या तो सरकार बनाएगी या उसके बगैर सरकार नहीं बनेगी।
सीटों का भी तो एक आकलन होगा।
वो सीटों का आकलन 403 में देख लीजिए ना कि
सवाल यह है कि लगातार कांग्रेस का जो जनाधार है वो गिरता गया है और चुनावों में क्यों नहीं बढ़ पा रहा है?
ऐसा है भारतीय जनता,
आखिर कार्यकर्ता नहीं है या लीडरशिप नहीं है या विकल्प नहीं है कांग्रेस?
हमारे पास विकल्प भी है, लीडरशिप भी है और वर्कर भी है और जनता है साथ में। जनता को ये महसूस होने लगा है कि कांग्रेस ही एक अच्छी गवर्नेंस दे सकती है और वो कांग्रेस के उन दिनों को याद करने लगी है जब एक राष्ट्रीय पार्टी देश में और प्रदेशों में रूल करती थी। भारतीय जनता पार्टी हर तरह से फेल हो गई है, सिवाय झूठ और जुमलेबाजी के, इनके राष्ट्रीय नेताओं से लेकर नीचे तक जनता को गुमराह करने के, मंदिर मस्जिद मुस्लिम हिंदू की बातें करने के अलावा इनके पास कुछ काम नहीं है। जनता की मूलभूत सुविधाओं से वंचित कर दिया गया है। विकास के नाम पे सब कुछ शून्य है। इनके मंत्री सिवाय जुमलेबाजी करने के, झूठ बोलने के अवेलेबल नहीं है। इनके मंत्रियों को आम जनता में से बदबू आती है और मिलने में दिक्कत होती है। इनको अपने आप को बहुत बड़ा आदमी समझते हैं।
धन्यवाद हमारे साथ रहे पूर्व विधायक प्रदीप माथुर साहब, क्योंकि चुनाव नज़दीक है, चार बार पूर्व मथुरा के विधायक रहे, इस बार प्रबल दावेदारी उनकी चुनाव लड़ने से है। उनका कहना है कि भले ही दावेदार पार्टी में कोई भी हो सकता है, लेकिन पार्टी उनको ही टिकट देगी और उन्होंने अपनी तैयारी भी शुरू कर दी है। सीधे सीधे कहा जा सकता है कि चुनाव के मद्देनज़र जो प्रत्याशी हैं उन्होंने भी अपनी गतिविधियां तेज कर दी हैं। मामला ये भी है क्योंकि चुनाव आने में समय है, लेकिन प्रत्याशी अपने समीकरण बनाने में लगे हुए हैं। इस बार उन्होंने ये भी कहा है कि उनका मुकाबला भाजपा से ही होगा। अब देखना होगा कि आने वाले समय में आखिर मथुरा का विधायक कौन बनता है, ये आने वाला वक्त बता पाएगा। न्यूज़ पर्सन गोपाल जग्गा के साथ गोविंद भारद्वाज।
तो सपा लोकदल का गठबंधन वोटों को काटने वाला गठबंधन, उनका व्यवहार भी जनता के साथ अच्छा नहीं रहा। एक भी तो सिंगल काम बता दें कि उन्होंने कोई विशेष काम मथुरा के लिए कराया हो। बिल्कुल डंके की चोट पे कह सकता हूं कि मेरे द्वारा काम कराए गए।
हुआ है।
सारे मुंगेरी लाल के सपने हैं और जुमलेबाजी है, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े नेता झूठ बोलते हैं। जैसे मैं चार बार जीता, वैसे ही मैं पांचवी बार भी भारी बहुमत से जीतूंगा। मंदिर, मस्जिद, मुस्लिम, हिंदू की बातें करने के अलावा इनके पास कुछ काम नहीं है।